नमस्कार, आज हम बात करेंगे प्राण ऊर्जा के बारे में। प्राण ऊर्जा जिसे हम लाइफ फोर्स यानी कि जीवनी शक्ति अथवा मानवीय विद्युत शक्ति जैसे विभिन्न नामों से भी बुलाते हैं, उसके बारे में आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस शक्ति का हमारे शरीर में क्या उपयोग है, क्या इसकी महत्ता है, क्या इसके लाभ और हानि है, क्या इसके लक्षण है और क्या इसके कारण है, और अगर हमारे शरीर में प्राण ऊर्जा कम हो जाए तो किन उपायों के द्वारा हम अपने प्राण ऊर्जा को विकसित कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्राण ऊर्जा क्या है, कैसे यह हमारे शरीर में काम करती है। आपको मालूम है प्राण ऊर्जा एक विश्वव्यापी ऊर्जा है, यानी कि यह हमारे चारों ओर सर्वत्र व्याप्त है। जहां जो भी आपके आसपास का क्षेत्र है, ऊपर नीचे दाएं बाएं हर तरफ प्राण ऊर्जा व्याप्त है। इसे आप एक उदाहरण के लिए भी, उदाहरण के साथ भी समझ सकते हैं कि जिस प्रकार मछली जल में रहती है और उसके चारों ओर जल व्याप्त रहता है, इसी प्रकार हम भी प्राण ऊर्जा के सागर में ही रहते हैं और निरंतर हम इस प्राण ऊर्जा के सागर से, जैसे मछली जल में रहकर जल को पी लेती है, ऐसे ही हम इस प्राण ऊर्जा के सागर से प्राणों को निरंतर खींचते रहते हैं श्वास के द्वारा, और इसी प्राण ऊर्जा के द्वारा ही हम जीवित रहते हैं। और जिस प्रकार हम हमारे शरीर के अंदर खून हमारी नसों में चारों ओर दौड़ता रहता है, इसी प्रकार हमारी प्राण ऊर्जा भी हमारे शरीर के अंदर चारों ओर दौड़ती रहती है और हमारे शरीर को, हमारे मन को जीवंत बना के रखती है। या इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि आपने देखा जैसे कार के पहिए होते हैं वो कैसे दौड़ते हैं, लेकिन उनको दौड़ाने वाला इंजन है, मोटर है। इसी प्रकार हमारे शरीर के अंदर भी हमारे जो सात ऊर्जा चक्र हैं उनको दौड़ाने वाला और हमारे शरीर के सभी अंगों को दौड़ाने के लिए, संचालित करने के लिए जिस ताकत की जरूरत होती है वो ताकत प्राण ऊर्जा ही है। अब जिस प्रकार जैसे विद्युत के उपकरण होते हैं उनको चलाने के लिए वोल्टेज की जरूरत होती है, इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत होती है। अगर वो वोल्टेज कम आए तो वह विद्युत उपकरण ठीक से काम नहीं कर पाते हैं। ऐसे ही हमारे शरीर के अंदर भी विभिन्न प्रकार के उपकरण, जैसे कि हमारा हृदय है, किडनी, लीवर, विभिन्न प्रकार के उपकरण फिट हैं, तो इनको भी सही तरीके से चलने के लिए प्राण ऊर्जा की उचित मात्रा की जरूरत होती है। लेकिन अगर इन हमारे शरीर के अंगों को प्राण ऊर्जा सही तरीके से अगर उपलब्ध नहीं होगी तो भी ये ठीक से काम नहीं कर पाएंगे। तो हमारी प्राण ऊर्जा जितनी प्रखर होगी उतना हमारा शरीर और हमारा मन तंदुरुस्त रहेगा, तंदुरुस्त रहेगा।
लेकिन अगर हमारी प्राण ऊर्जा कमजोर होगी तो हमारा और शरीर और मन भी कमजोर पड़ने लग जाएंगे। उदाहरण के लिए आपने देखा कई बार अगर आपको कोई भारी चीज उठानी हो तो आप एकदम से नहीं उठा पाएंगे, अगर मान लीजिए उसका वजन ज्यादा है। लेकिन अगर आप अपनी श्वास को रोककर श्वास को भरेंगे और उसे अंदर रोक के रखेंगे और फिर वो उस चीज को उठाएंगे तो आप बेहतर तरीके से उसे उठा पाएंगे। क्यों? क्योंकि पहले आप केवल अपनी स्थूल ऊर्जा का उपयोग कर रहे थे, लेकिन जब आपने अपनी सांस यानी कि अपने प्राणों को जब अपने अंदर भरकर रोका तो आप उसे आसानी से उठा पाए। तो कहने का तात्पर्य यह है कि अगर आपको अपने शरीर को और अपने मन को स्ट्रांग रखना है तो आपको अपने प्राणों को स्ट्रांग करना होगा। और इसके अलावा आपने देखा भी होगा कि हमारी जो प्राण ऊर्जा है वो हमारे शरीर की पूरी देखभाल भी करती है। उदाहरण के लिए कभी आपको चोट लग जाए या आपने देखा कभी आप शेव कर रहे होते हैं, दाढ़ी बना रहे होते हैं, आपको ब्लेड लग जाता है तो आप ध्यान भी नहीं देते और एक आधे दिन में वो चोट अपने आप ठीक हो जाती है, अपने आप उसकी हीलिंग हो जाती है। आप कोई दवा वगैरह भी उसके उसके ऊपर नहीं लगाते हैं। क्यों? क्योंकि उस शरीर के अंगों की देखभाल का जो कार्य है वो हमारी प्राण ऊर्जा बेहतर तरीके से निरंतर करती रहती है। और ना केवल हमारे शारीरिक या मानसिक या भावनात्मक विकास के लिए प्राण ऊर्जा की आवश्यकता है, बल्कि हमारे आध्यात्मिक विकास के लिए भी प्राण ऊर्जा की बहुत आवश्यकता है। तभी तो कहते हैं कि प्राण ही आत्मा है या आत्मा ही प्राण है। और जो हमारी प्राण ऊर्जा ही है जो कुंडलिनी शक्ति के रूप में हमारे सूक्ष्म शरीर में जागृत होकर ऊपर के चक्रों तक पहुंचती है और हमें समाधि के मार्ग पे या मोक्ष के मार्ग पर लेकर जाती है। तो किसी भी प्रकार का विकास हो, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो, भावनात्मक हो या आध्यात्मिक विकास हो, सब में आपको प्राण ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। और यह प्राण ऊर्जा चाहे हमारा शरीर सो भी जाए तब भी अपना काम करती रहती है। ना तो ये रुकती है, ना थकती है, ना आराम करती है, ना सोती है और ना ही यह कभी खत्म होती है। यह बिना रुके हर पल 24 घंटे हमारी प्राण ऊर्जा अपना काम करती रहती है। तो जब तक हमारे शरीर के अंदर अब प्राण ऊर्जा है तब तक जीवन है, और जैसे ही यह प्राण ऊर्जा लाइफ फोर्स हमारे शरीर से अगर निकल जाती है, खत्म हो जाती है, तो उसी समय हमारी मृत्यु हो जाती है। इसके अलावा यह भी याद रखें, कोई शारीरिक रूप से कितना भी मोटा ताजा क्यों ना हो, कितना भी हेल्थी क्यों ना हो, लेकिन जरूरी जरूरी नहीं है कि वो उतना प्राणवान भी होगा। आपने देखा होगा कहीं बहुत मोटे लोग होते हैं, हेल्थी लोग होते हैं, स्ट्रांग लोग होते हैं, लेकिन वो जल्दी हार मान जाते हैं, मजबूत शरीर होने के बावजूद भी। क्यों? क्योंकि उनकी प्राण ऊर्जा उतनी स्ट्रांग नहीं होती। जबकि कुछ लोग बहुत कमजोर भी होते हैं शारीरिक रूप से, लेकिन फिर भी वो कभी हार नहीं मानते और बड़े से बड़ी चुनौती को भी वो पार कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर प्राण ऊर्जा प्रचुर मात्रा में होती है। उदाहरण के लिए महात्मा गांधी, उनका शरीर कितना कमजोर था, इत, इतने वो हुष्ट पुष्ट नहीं थे, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने जीवन में कितनी बड़ी चुनौतियों का सामना किया। क्यों? क्योंकि उनके अंदर प्राण ऊर्जा प्रबल रूप में व्याप्त थी। और यही प्राण ऊर्जा जो प्राणों की प्रखरता है, कभी आप किसी के चमकते चेहरे के रूप में पहचान सकते हैं। अगर किसी के चेहरे पे बहुत ज्यादा शाइन है, उसकी आंखें चमक रही हैं, चेहरे पे आत्मविश्वास है, तो आप समझ सकते हैं कि उसकी प्राण ऊर्जा प्रबल है। या कईयों की वाणी बहुत प्रबल होती है, उन, उनका उच्चारण उन, उनका बहुत जोशीला होता है, तो इसका मतलब उनकी प्राण ऊर्जा प्रखर है। और कहीं बहुत ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, कहीं बहुत ज्यादा कला में निपुण होते हैं, तो विभिन्न रूपों से हमें प्राणों की प्रखरता विभिन्न व्यक्तियों के अंदर दिखाई पड़ सकती है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि कई बार पुरानी फिल्मों में दिखाते थे कि कोई व्यक्ति डॉक्टर के पास गया है और वो बोल रहा है कि मुझे बहुत ज्यादा उदासी है, डिप्रेशन है, तो डॉक्टर उसको सलाह देते थे कि आप कुछ दिन पहाड़ों पे चले जाएं, प्रकृति में चले जाएं, कहीं शांत स्थान पे चले जाएं और 10-12 दिन वहां पर जाकर बिताएं। क्यों डॉक्टर उनको सलाह देते हैं वहां पर जाने के लिए, उनकी उदासी और डिप्रेशन को खत्म करने के लिए? क्योंकि ऐसी प्राकृतिक जगहों पर प्राण ऊर्जा बहुत बड़ी मात्रा में होती है, जिससे कि उनके वहां रहने मात्र से ही उनकी हीलिंग होनी शुरू हो जाती है। खैर, अब हम बात करते हैं, अ, अभी हमने समझा कि प्राण ऊर्जा की क्या महत्ता है, क्या इंपॉर्टेंस है। अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि ऐसे कौन से लक्षण हैं जिनको देखकर हम समझ पाएं कि क्या हमारे अंदर प्राण ऊर्जा पर्याप्त मात्रा में है, क्या हमारी लाइफ फोर्स एनर्जी सही तरीके से वर्क कर रही है, और साथ ही साथ लक्षणों के साथ साथ उनके लाभ भी हम जानने की, फायदे भी जानने की कोशिश करेंगे। तो पहली बात, अगर मान लीजिए कि आपकी प्राण ऊर्जा अगर आपके शरीर में प्रबल है, अच्छी मात्रा में है, सही तरह, तरह से वर्क कर रही है, तो आपको कुछ लक्षण होंगे। पहला लक्षण कि आपको कई बार सपने में उड़ने का एहसास होगा, आपको ऐसा सपना आएगा कि जैसे आप उड़ रहे हैं, तो ये एक इंगित करता है कि आपकी प्राण ऊर्जा प्रखर हो रही है। और कई बार आप ध्यान में बैठे होंगे और ध्यान में बैठने के दौरान आपको अचानक ऐसे महसूस होगा कि जैसे कि आपका शरीर जमीन से ऊपर उठ चुका है और आप हवा में आ गए हैं, हवा में उड़ रही हैं। तो ध्यान के दौरान अगर शरीर आपको हवा में उड़ने की अनुभूति हो तो ये भी प्राण ऊर्जा में वृद्धि का संकेत है। और कुछ लक्षण, मान लीजिए कि आप कहीं बैठे हैं, संगीत, बहुत संग, मधुर संगीत बज रहा है और आपके पैर थिरकने लगे, तो इसका मतलब आपका प्राण शरीर आंदोलित हो रहा है, इसका मतलब आपकी प्राण ऊर्जा अच्छी है। और कई बार अचानक से सुहाना मौसम बन जाए, बारिश आने लगे, या कभी आप किसी सुंदर प्राकृतिक स्थान में चले जाएं और आपका जी मचलने लगे, आपका दिल अंदर से नाचने लगे, तो इसका मतलब आपका प्राण शरीर अंदर आंदोलित हो रहा है, जो कि एक अच्छा लक्षण है। इसी प्रकार कोई प्रेमी अपनी प्रेमिका को देखकर या प्रेमिका अपने प्रेमी को देखकर अगर उसके दिल में हिलोरे उठने लगे, तो ये भी आपके प्राण शरीर में उन्नति के संकेत हैं। क्योंकि अगर आप डेड होंगे, आपके अंदर कोई भावना ही उत्पन्न ना हो, चाहे सुंदर संगीत बजता रहे, मौसम कैसे भी करवटें बदलता रहे, आपको कोई फर्क ही ना पड़े, तो इसका मतलब आप इंटरनली डेड हो चुके हैं, आपकी प्राण ऊर्जा डेड हो चुकी है, जिससे कि आपको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है। इसके अलावा अगर आपकी प्राण ऊर्जा प्रखर होगी तो आप देर तक नहीं सो पाएंगे, आप ब्रह्म मुहूर्त में सहज ही उठ जाएंगे। तो अगर आप सुबह जल्दी उठ जाते हैं बिना किसी आलस के, तो आपकी प्राण ऊर्जा ठीक काम कर रही है। लेकिन अगर आप बिस्तर पे ही आठ दस बजे तक पड़े रहते हैं तो इसका मतलब आपकी प्राण ऊर्जा डाउनफॉल पे जा रही है। और अगर आपकी प्राण ऊर्जा विकसित होगी तो उसके परिणाम स्वरूप आपके अंदर तेजस्विता आएगी, आपके अंदर करेज, उत्साह आएगा, आपका निरंतर कुछ कार्य करने को दिल करता रहेगा, आपके अंदर आत्मविश्वास भरपूर रहेगा, आप आशावादी होंगे और आपके अंदर बहुत से जो सकारात्मक गुण होते हैं वो सब आपके अंदर मौजूद रहेंगे। लेकिन और इसके अलावा आपका चेहरा खिला रहेगा, आप और आप अध्यात्म में भी तेजी से प्रगति करेंगे। लेकिन यदि आपकी प्राण ऊर्जा अविकसित होगी या उसमें गिरावट होगी तो आपके अंदर थकावट रहेगी, तनाव, चिंता रहेगी, आपको नींद ठीक से नहीं आएगी, आपका मन चंचल बना रहेगा, आपके अंदर उदासी रहेगी, चेहरा आपका मुरझाया रहेगा, यानी कि जो नेगेटिव थॉट्स या इम्प्लीकेशंस हैं वो आपकी बॉडी पे आने शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा जो प्राण ऊर्जा है, अगर एक साधारण व्यक्ति के मुकाबले जो एक साधक होगा उसको उसके अंदर ये प्राण ऊर्जा ज्यादा रहेगी। क्यों रहेगी? क्योंकि वो ध्यान, ज्ञान, योग की ऐसी क्रियाएं करता है जिससे उसके अंदर प्राण ऊर्जा विकसित होने लग जाती है। तो इसीलिए तो कई बार एक साधारण व्यक्ति के मुकाबले साधक के ऊपर कुछ विपरीत लिंगी जो व्यक्ति होंगे वो ज्यादा आकर्षित होंगे, यही कारण के कारण। और इसीलिए तो प्राचीन काल में आपने देखा होगा कि साधकों के पास या ध्यानियों ज्ञानियों के पास अप्सराएं आने लगती थी। तो उसमें एक कारण यही होता था कि उनकी प्राण ऊर्जा इतनी विकसित होती थी कि वो उनको आकर्षित करने लग जाते थे। इसके अलावा जब आपके अंदर प्राण ऊर्जा बढ़ती है तो आप में सम्मोहन शक्ति बढ़ेगी, आप में आकर्षण बढ़ेगा, जिससे कि लोग आपके पास आने को आतुर रहेंगे, आपके आसपास ही मंडराने लगेंगे लगेंगे और आपसे बात करने की कोशिश करेंगे।
खैर, अब हम बात करते हैं उपायों के बारे में कि ऐसे हम कौन से उपायों को अपनाएं जिनसे कि हम अपनी प्राण ऊर्जा को विकसित कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात आपको यह समझना होगा कि प्राणों का घटना और बढ़ना हमारे विचारों पर आधारित होता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपने अगर कोई वहम पाल लिया कि आप बीमार हैं तो आप बीमारी पड़ जाएंगे। और इससे उल्टा भी हो सकता है कि यदि कोई मरता व्यक्ति ये प्रबल विचार कर ले कि मैं तो ठीक हो रहा हूं, मैं तो ठीक हो रहा हूं, तो वो मृत्यु के समय से भी अपने आप को वापस जीवन में खींच सकता है। तो विचारों की इतनी ताकत है। तो सबसे पहली बात, अगर आपको अपने प्राणों को विकसित करना है तो आप अपने विचारों को विकसित करें। हमेशा सकारात्मक विचार, पॉजिटिव थॉट्स अपने माइंड के अंदर रखें, क्योंकि जैसे ही आपके थॉट्स पॉजिटिव होंगे तो आपकी लाइफ एनर्जी इंक्रीज होनी शुरू हो जाएगी। और जैसे ही आपकी लाइफ एनर्जी इंक्रीज होगी तो आप अपने जीवन में कुछ भी मैनिफेस्ट कर सकती हैं। आपको कोई किसी प्रकार की मन्नतें मांगने की जरूरत नहीं है कि मेरे जीवन में ये आए ये आए। आप अपनी प्राण ऊर्जा को ठीक करें तो आपके जीवन में सब आना शुरू हो जाएगा। दूसरी बात, वर्तमान में रहें, प्रेजेंट में रहें। हमारी एनर्जी तब खर्च होती है ज़्यादा जब हमारा दिमाग या तो भूतकाल में या भविष्यकाल में खोया रहता है। लेकिन जैसे ही आप प्रेजेंट माइंड होकर रहेंगे तो आपकी एनर्जी सेव होनी शुरू हो जाएगी। तो दूसरी बात, हमेशा प्रेजेंट माइंडेड होकर रहें, इधर उधर अपने विचारों को ना खो के रखें। उसके बाद प्राणायाम का अभ्यास करें। प्राणों के व्यायाम को हम प्राणायाम कहते हैं। तो जब आप इस प्रकार के प्राणायाम जैसे कि भस्त्रिका, कपालभाति, भ्रामरी, इनका आप अभ्यास करेंगे तो इनके अभ्यास से आपके अंदर प्राणों की मात्रा बढ़नी शुरू हो जाएगी। प्राणायाम जिसके नाम में ही प्राण छिपा हुआ है, प्राण लिखा हुआ है, तो जब आप प्राणों, प्राणायाम का अभ्यास करेंगे तो आपके अंदर प्राणों की मात्रा बढ़नी शुरू हो जाएगी। खासकर यदि आप ऐसे प्राणायाम करते हैं जिसमें कुंभक भी लगाया जाता है, यानी कि सांस को अंदर रोक कर, रोक कर रखा जाता है, तो आपके प्राण और भी तेजी से बढ़ने शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा ओम का जाप करें, क्योंकि जब आप महामंत्र ओम का जाप करते हैं तो आपके शरीर का रोआ रोआ कंपन करने लग जाता है। उसकी वाइब्रेशन ओम के जाप की इतनी स्ट्रांग होती है कि आपके ब्रेन में भी आपके तंतु खुल जाते हैं और पूरे शरीर के अंदर भी खुल जाते हैं। तो ओम का जाप करें अगर आप अपनी प्राण ऊर्जा को बढ़ाना चाहते हैं तो। इसके अलावा विभिन्न प्रकार की जो वैकल्पिक चिकित्सा पद्धतियां हैं, जैसे कि रेकी है, एक्यूप्रेशर है, इनको भी टाइम टाइम पे उपयोग करें। इससे आपकी बॉडी की हीलिंग होगी और आपकी लाइफ फोर्स बढ़नी शुरू हो जाएगी। ताली बजाएं। ताली बजाने आप देखना, कभी प्रयोग करना, पांच मिनट के लिए आप ताली बजाएं और जैसे ही आप क्लैपिंग करेंगे एकदम से आपको डकार आनी शुरू हो जाएगी और आपकी बॉडी में वाइब्रेशन आनी शुरू हो जाएंगी। तो क्लैपिंग करने से हमारी प्राण ऊर्जा विकसित होती है। जब भी आपको समय लगे, पांच मिनट, दस मिनट, दो मिनट घर बैठे बैठे क्लैपिंग करें।
इसके अलावा अनावश्यक रूप से ऊर्जा खर्च ना करें। क्या होता है कि हम अनावश्यक रूप से फालतू जैसे बोलता रह, बोलते रहते हैं कि कोई बात का मतलब नहीं है, कोई जरूरत नहीं है, फिर भी हम बोले जा रहे हैं, गप्पे मार रहे हैं, तो उसमें आप अपनी एनर्जी को वेस्ट कर रहे हैं। तो करना क्या है, मौन रहें और हफ्ते में एक दिन आप मौन व्रत भी रखें और थ्रू आउट द डे भी जब भी बहुत जरूरी हो तभी बोलें, काम की बात ही बोलें, वरना जितना हो सके साइलेंस रहें, मौन रहें और फालतू देखें मत। कई बार क्या होता है कि अगर आप अपने ऑफिस से अपने घर जा रहे हैं तो रास्ते में हर जगह इधर उधर आप देखते हुए चलते हैं, तो जब आप अननेसेसरी अपनी आईज को यूज करते हैं तो इससे हमारी एनर्जी बहुत ज्यादा वेस्ट होती है। तो आपने क्या करना है, फालतू इधर उधर मत देखें। इवन आपने अगर कभी भगवान बुद्ध के जो सन्यासी, जो अगर बुद्धिस्ट सन्यासियों को आपने कभी देखा हो तो वो क्या करते हैं, वो सिर्फ उतना देखते हैं जितना उन्हें आगे की जमीन नजर आती जाए, उससे आगे वो देखते ही नहीं है। अपनी नाक की नोक पर ही वो अपनी नजर जमा के रखते हैं, यानी कि अपनी आंखों को वो आधा खुला रखते हैं, आधा बंद रखते हैं। तो जब आप फालतू का इधर उधर देखेंगे नहीं और उतना ही देखेंगे जितना जरूरी है, तो भी आप अपनी एनर्जी को सेव कर पाएंगे। इसके अलावा फालतू खाना मत खाएं, जितनी भूख हो उससे थोड़ा कम खाएं, अदरवाइज हमारी ज्यादा एनर्जी तो खाने को पचाने में ही लग जाती है। तो इसके अलावा कभी-कभी व्रत भी रखें, यानी कि फास्ट रखें। हफ्ते में एक दिन आप ऐसा रखें कि आप सिर्फ लिक्विड डाइट लें, सिर्फ पानी पिएं या जूस पिएं ताकि आपके पेट को आराम मिले। इसके अलावा अति सक्रियता से बचें। कुछ लोग बहुत ज्यादा हाइपर होते हैं, यानी कि वो हर कार्य जल्दबाजी में करते हैं, दौड़ते दौड़ते जाएंगे, दौड़ते दौड़ते आएंगे, एकदम से उठ जाएंगे, एकदम से बैठ जाएंगे, हर वक्त वो फास्ट मूवमेंट में रहते हैं। तो इससे भी हमारी एनर्जी बहुत वेस्ट, वेस्ट होती है। तो आपको क्या करना चाहिए, थोड़ा रिलैक्स रहें और अपनी गति को धीमा रखें, प्रसादपूर्ण रखें, कोई भी कार्य करें ग्रेसफुली करें और शांति के साथ सभी शरीर की क्रियाओं को करें, तो इससे आपकी एनर्जी सेव होगी। इसके अलावा जब भी आप बैठे हैं तो झुककर मत बैठें, कमर झुकाकर मत बैठें, हमेशा अपनी रीढ़ को सीधा रख के बैठें, क्योंकि जैसे ही आपकी रीढ़ सीधी होगी आपकी आधी बीमारियां खत्म हो जाएंगी और आपकी एनर्जी जो रीढ़ की हड्डी को बैंड करने से आपको आ, आ, आनी थी वो सब बीमारियों से आप बच जाएंगे। और अति कामुकता से बचें, काम वासना से बचें, क्योंकि जब आप बहुत ज्यादा काम वासना के विचारों में लिप्त रहेंगे तो आपकी एनर्जी लीक होती रहेगी। तो करना क्या है, ब्रह्मचर्य का पालन करें, जितना आपके जितना आप कंट्रोल कर सकते हैं सहज रूप से उतनी अपनी काम वासना को कंट्रोल करके रखें और सेलिबेसी को फॉलो करें। इसके अलावा उथली सांस मत लें। जनरली हम बहुत ज्यादा ऊपर ही ऊपर सांस लेते हैं, फास्ट ब्रीदिंग करते हैं। डीप ब्रीदिंग करें। जब आप डीप और रिदमेटिकल ब्रीदिंग करेंगे तो इससे आपकी एनर्जी सेव होगी।
और बहुत छोटी छोटी बातें जैसे कि नृत्य का अभ्यास करें, डांस करें, संगीत को सुनें, प्रकृति में रहें, अपनी नींद को पूरा लें और प्रॉपर रेस्ट करें। हर वक्त अपने शरीर को इतना ज़्यादा मत थकाएं कि वो ओवर हो जाए। तो जब भी टाइम मिले आराम भी करें और अपनी संगति को अच्छा रखें, अपनी कंपनी को अच्छा रखें। हमेशा पॉजिटिव लोगों के साथ रहें और निगेटिव माइंड लोगों से दूरी बना के रखें। और बीच बीच में मंदिर जाएं, हर प्रातःकाल जो देवस्थान है उन देवस्थानों पे जाकर, क्योंकि वहां पर प्राण ऊर्जा, सकारात्मक ऊर्जा बहुत बड़ी मात्रा में होती है, तो वहां पर जाकर कुछ टाइम बैठें और सूर्य स्नान करें, सन बाथ लें, व्यायाम करें, यानी कि सैर करें, कुछ गेम्स खेलें, स्विमिंग करें और नशा ना करें। किसी भी प्रकार का आप नशा करते हैं तो उससे आपके लाइफ फोर्स डिप्लीट होती है, तो उन चीजों से बचें। और सबसे अंतिम बात कि आप अस्तित्व से जुड़ें। अस्तित्व से जुड़ने का मतलब आपने देखा, अगर हम बल्ब अगर बंद है, अगर उसकी तार को हम विद्युत से जोड़ें तो बल्ब एकदम से जग, जग पड़ता है। ऐसे ही आप यदि अपने आप को अपने अस्तित्व से जोड़ेंगे तो आपके अंदर भी प्रकाश उत्पन्न हो जाएगा, क्योंकि हम जितनी भी जो ये प्राण ऊर्जा है ये हमें अस्तित्व से ही प्राप्त होती है। तो अस्तित्व से प्राण ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए अपने हृदय में प्रेम को बसाएं, एकाग्रता का अभ्यास करें, ध्यान की विधियों का अभ्यास करें, जिससे कि आप अपने अंदर प्राण ऊर्जा को विकसित कर सकें। और याद रखें, मन का नियंत्रण करना ही प्राण का नियंत्रण है। तो अगर आप अपने प्राणों को नियंत्रित करना चाहते हैं, विकसित करना चाहते हैं, तो अपने मन को कंट्रोल करें। और मन कंट्रोल कैसे होगा? ध्यान के द्वारा, भक्ति के द्वारा, स्पिरिचुअल प्रैक्टिस के द्वारा। तो इसी के साथ मेरी बात पूरी हुई। मुझे उम्मीद है आपको इन सब बातों से बहुत लाभ होगा। आप इनको फॉलो करें। धन्यवाद।